देखिए, पहले भी मैं कई बार दिल्ली पुलिस के समक्ष उपस्थित हुआ हूँ और मुझसे जब भी पूछताछ के लिए नोटिस दिया गया है, मैंने हर बार ये प्रयास किया है कि मैं पूरा सहयोग करूँ। अगर किसी नोटिस के एवज में मैं नहीं आ पाया तो मैंने उनको लिखित में अपना जवाब प्रस्तुत कर दिया कि मैं किन कारणों से नहीं आ पाया हूँ। मुझे Delhi Crime Branch में उपस्थित होने के लिए मुझे निर्देश या कह सकते हैं कि मुझे जो सम्मन मिला है, मैं उसी की अनुपालना में आज क्राइम ब्रांच पहुँच रहा हूँ। और जो भी घटना घटित हुई थी Phone Tapping से रिलेटेड, उसका ब्यौरा पूरा का पूरा मैं दिल्ली पुलिस को आज देने वाला हूँ।
करीब दस बार नोटिस मिल चुके हैं, लेकिन सवाल अभी भी वही है कि आखिर आपको ऑडियो क्लिप कैसे मिली और आपने, आपके ऊपर आरोप है कि आपने उसे वायरल किया।
देखिए, मैं तो शुरू से कहता आ रहा हूँ कि उसमें मेरी कोई भूमिका नहीं है, ना तो मैंने फ़ोन टेप किए और ना ही मैं उस पूरे, कहते हैं ना कि वो मेरे क्षेत्राधिकार में नहीं आता कि मैं किसी के फ़ोन टेप करवा सकूँ। मुझे मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने स्वयं, तत्कालीन मुख्यमंत्री ने एक पेन ड्राइव के माध्यम से तमाम ऑडियो क्लिप्स दिए थे और वो मैंने उनके निर्देशों पर वायरल किए, क्योंकि मुझे पूरे तरीके से ये कहा गया था कि ये इस ऑडियो क्लिप्स को या इस टेप में जो भी है पेन ड्राइव में, वो सारी की सारी चीज़ें आप मीडिया को और पूरे प्रदेश की जनता को वायरल करें। तो मैंने उसी आदेश की अनुपालना में वो सारा काम किया था।
लेकिन अभी तक आप आपको सोशल मीडिया से मिले थे ये सारी क्लिप।
वो मुझे निर्देश थे, इसी तरीके के निर्देश मुझे दिए गए थे, क्योंकि मेरी लास्ट जो यहाँ पे हियरिंग हुई थी, जिसे कह सकते हैं कि पूछताछ हुई थी, वो अक्टूबर में हुई थी। उस समय Congress की सरकार थी, मुख्यमंत्री Ashok Gehlot थे और मैं उनका ओएसडी था। तो जो भी मुझे निर्देश दिए जाते थे मैं उनका पालना करता था और उसी कड़ी में मैंने वो सारी चीज़ें उस रूप में वहाँ कही थी। आज मैं पूरा का पूरा सच दिल्ली पुलिस को बताने वाला हूँ। अगर मुझसे किसी भी तरीके के सबूतों की आवश्यकता होगी तो वो भी मैं सहयोग करते हुए उन्हें उपलब्ध करवाऊंगा। हालांकि उस वक्त में खुद मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने मुझे तमाम सबूतों को नष्ट करने के लिए बार-बार निर्देश दिए थे, लेकिन मैंने कहीं ना कहीं मुझे ये लगा कि उनकी हो सकता है कभी आवश्यकता पड़ सकती हो, तो वो कोई भी सबूत मैंने नष्ट नहीं किया और आवश्यकता पड़ने पर मैं दिल्ली पुलिस को और कोर्ट को वो सभी सबूत वहाँ प्रेषित कर सकता हूँ या उपलब्ध करवा सकता हूँ।
एक आखिरी सवाल, क्या माना जाए जितनी बार आप पेश हुए, आपने जो भी अपने स्टेटमेंट दिए वो कहीं ना कहीं, कहीं किसी निर्देश के आधार पर दिए थे अब तक?
पूरे तरीके से डायरेक्शंस थे मुख्यमंत्री के कि आपको जाके ये कहना है, ये कहना है, तो मैं तो उन्हीं की अनुपालना कर रहा था।